नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का मुकेस हैल्प में स्वागत हैं एक बार फिर से मैं आप सभी के लिए कुछ जरूरी जानकारी लेके आया हूँ जिसका सम्बंद चार धाम यात्रा और कावण यात्रा से है और आज कल सबसे ज़्यादा यही दोनों सवाल पूरा जरूर देखें इसे से पहले सुरू करें मेरी आपसे एक रिकेस्ट है अगर आप इसी तरह हरिद्वार रिसी केस और चार धाम यात्रा से सम्मंदित कोई भी जानकारी पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबादे ताकि आने वाली ह एक वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे तो अब सुरू करते हैं सबसे पहले बात करते हैं चार धाम यात्रा की जैसा कि आप सभी जामते हैं कि चार धाम यात्रा तीन जिलो चमोली रूद्रप्याग और उत्तरकासी के स्थानी निवासियों के लिए एक जुलाई से सु शुरू होनी थी पर इस पर हाई कोट ने रोख लगा दी थि मैंने आपको ये भी बताया था कि प्रदेश सरकार जल्द सुप्रीम कोट में चुनोटी दे सकती है और ऐसा ही हुआ प्रदेश सरकार ने सुप्रीम कोट में मंगलवार को इस सिल्सिले में याच का दाखिल कर और जल्द ही चारधाम यात्रा को लेकर निर्णय आएगा जिससे की पता चल पाएगा कि चारधाम यात्रा कर शुरू होगी और कितने दिन अभी और आपको इंतिजार करना पड़ेगा तो खुल मिलाकर चारधाम यात्रा के बारे में जो भी लोग जानना चाहते थे उनको सिर्फ अभी इंतिजार करना होगा जैसे ही चारधाम यात्रा से सम्मंदित कोई भी निर्णय आएगा मेरी कोशिस रहेगी कि मैं आपको सबसे पहले सूचित करूँ आप बात करते हैं सावन में होने वाली कावड यात्रा की जैसा कि आप सभी को पता भी होगा कि उत्राकंड सरकार ने सावन में होने वाली कावड यात्रा को रद्ध कर दिया था परन्तु एक बार फिर से कावड यात्रा को लेकर सरकार नए सिरे से बिचार करने जा रही है प्रदेश सरकार जल्द अन पड़ोसी राज्यों से बात कर इसमें अंतिम फैसला लेगी दूसरी तरब कावड यात्रा से जुड़े राज्यों के पुलिस अधिकारियों की साजा बैठक में मवजूदा परिस्तितियों पर विचार बिमर्ज किया गया है बैठक में फिलहाल कावड यात्रा इस्तगित रखने की सैमेति बनी है आगे जो भी स्थितियां बनेगी उसी के अनुसार नेनय लिया जाएगा हलाकि उत्तरप्रदेश के सीम ने कोवड के नियमों का पालन करते हुए कावड यात्रा सुरू करने की अनुमति दी है दोस्तो उत्तरप्रदेश के ने सीम ने बीते रोज कावड यात्रा के संबन्द में उत्तरप्रदेश के मुख मंत्री योगी आधित नात्र से बात की लेकिन अन्तिम निर्ने लेना भी बाकी है जल्द ही उत्तराकंड के अधिकारी भी उत्तरप्रदेश और हरियाना के अधिकारियों से कामड यात्रा के लिए बात करेंगे सभी के विचार जाने जाएंगे इसी के बाद अंतिम निर्णे लिया जाएगा कुल मिलाकर अभी यह कैपाना की कावड यात्रा होगी या नहीं बहुत मुश्किल है जैसे ही सावन में होने वाली कावड यात्रा को लेकर कोई भी निर्णाय आएगा मेरी कोशिस रहेगी कि मैं आपको सबसे पहले सूचित करूँ लेकिन इतना जरूर है कि 2-4 दिन में कावड यात्रा को लेकर एक बड़ा डिसीजन आने वाला है इसलिए चैनल से जुड़े रहें ताकि आगी की अपडेट आपको मिलती रहे और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दे ताकि आने वाली जो वीडियो है उसकी चानकारी आपको मिलती रहे फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में आप सभी अपना ख्याल रखें जै हिंद जै गंगे मता